हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और हम लोग इस वीडियो में जो आपने देखा होगा थंबनेल, उसी हिसाब से हम लोग बात करने वाले कि भाई Trading Beginners लोग यहाँ पे कैसे Trading करें, क्या क्या चीज़ें देखें और कहाँ से स्टार्ट करें Beginners लोग, ठीक है। तो सारे के सारे हम लोग पॉइंट इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो आप देखिएगा यहाँ पे कि हम लोग किस हिसाब से पूरी की पूरी हम लोग चीज़ें कवर करने वाले हैं, क्या हिसाब से पॉइंट वाइज पॉइंट हम लोग समझेंगे। यहाँ पे देखोगे यहाँ पे पॉइंट वाइज पॉइंट हम लोग समझने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा जिससे आपको सब कुछ समझ में आ जाए, ठीक है। और सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि भाई आप लोग मतलब Beginners जो भी है यहाँ पे, कि वहाँ से मतलब किस हिसाब से उनके मतलब माइंड में आया कि भाई हमें Trading करना है, मतलब किस हिसाब से Trading कर रहे, देख लिया क्या रेंडमली क्या देखा होगा आपने, देखा होगा कि आप काफ़ी सारे बड़े बड़े लोग यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहे होंगे अपना यूट्यूब पे वीडियो आपने देखा होगा वहाँ से कि भाई प्रॉफिट दिखा रहे हैं एक करोड़ का, दो करोड़ का, दस करोड़ मतलब दस लाख का, पंद्रह लाख का, हज़ार का, जो भी आपका प्रॉफिट है, जो भी यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं, जो भी मार्केट से मतलब लोग क्या करते हैं, पहले तो जॉब करते हैं और जॉब से यहाँ पे देखोगे कि भाई ये भी अपने एक बिजनेस टाइप का है, साइड में से भी थोड़ा सा भी हम लोग मनी यहाँ पे अर्न कर लेंगे, ठीक है। अर्न करना मतलब मनी बोले तो कोई भी पैसा अगर आप जहाँ पे जॉब करते हो वहाँ पे भी वो पैसा आपको फ्री में नहीं देता, ठीक है। उसके लिए आपने जहाँ पे वो काम करते हो, मेहनत करते हो, तब जाके आपको वहाँ पे पैसे मिलते हैं। तो जो भी बड़े लोग आपको स्क्रीनशॉट देखते हो, मैं नहीं बोलता कि भाई कोई पैसे नहीं कमाता यहाँ पे, पैसे कमाता है, पैसे बनते हैं यहाँ पे। तो option trading में यही है कि अगर आप कोई भी यहाँ पे पैसे गंवा रहा है तो सामने वाला वो पैसे कमा रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पैसे कमाना है बोले तो यहाँ पे बोला जाता है कि 99% लोग यहाँ पे मतलब 90 अभी 90% लोग यहाँ पे पैसे गंवाते हैं और यहाँ पे 10% लोग जो भी है वो पैसे कमाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब आप वहाँ पे वो कैटेगरी पे आना, 10% की कैटेगरी पे आना बोले तो आपके लोग कितना सीखना पड़ेगा उस चीज़ के लिए, आप समझ रहे हो कितना सीखना पड़ेगा उस चीज़ के लिए। और लोग यहाँ पे सिर्फ स्क्रीनशॉट देखते हैं, उसके बाद टेलीग्राम पे आ जाते हैं, उसके बाद देखोगे कि यहाँ पे ये सारे पॉइंट तो दूर की बात है, आप बिना पॉइंट देखे यहाँ पे चार्ट पे उतरेंगे, भाई Zerodha में वो टेलीग्राम पे ये पॉइंट दिया कि भाई सी ले ले, पी ले ले, बस आपको प्रॉफिट बन जाएगा। तो यहाँ पे देखोगे कि 90% टाइम मतलब ऐसा होता है कि भाई 90% टाइम आपका ऐसा होगा कि मार्केट में आप फर्स्ट जो ट्रेड लोगे वहाँ पे आपको प्रॉफिट हो जाएगा, ठीक है। बट उसके दूसरे दिन क्या होगा, यहाँ पे उसके दूसरे दिन आपको वो लॉस हो जाएगा, फिर आपको तीसरे दिन क्या होगा, लॉस हो जाएगा। ऐसे करते करते आप ये चीज़ को कवर करने के लिए जाओगे, ये चीज़ को अगर आप कवर करने के लिए जाओगे तो आपको यहाँ पे लॉसेस लॉसेस और लॉसेस ही देखने को मिलेंगे। क्यों ऐसा होता है मार्केट में? क्योंकि मार्केट पहले दिन सबको प्रॉफिट दिखाता है, सबको उसको बुलाने की कोशिश करता है भाई तू आ जा, क्योंकि उसको कोई डर नहीं रहता यहाँ पे, कोई भी फियर नहीं रहता यहाँ पे। वो आएगा मार्केट में, डायरेक्ट थोड़े से पॉइंट मिले और वहाँ से पॉइंट लेके निकल जाएगा, ठीक है। मैंने भी यही किया था, मुझे भी पहले दिन आया था तो मुझे वन थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ था। मैंने बोला अच्छा प्रॉफिट गेन हो रहा है यहाँ से, तो, तो मैंने क्या किया, दूसरे दिन ट्रेड लिया, दूसरे दिन मुझे लॉस हो गया, तीसरे दिन ट्रेड लिया लॉस हो गया, चौथे दिन प्रॉफिट हुआ, बट वो उस लॉस को कवर नहीं कर पाया। मुझे प्रॉफिट हुआ था पाँच सौ रुपये के भी कम के समथिंग अराउंड मुझे प्रॉफिट हुआ था, बट जो मैंने दूसरे दिन लॉस किया था वो मुझे पंद्रह सौ के समथिंग अराउंड था और तीसरे दिन मेरे को बारह सौ या तेरह सौ रुपये का कुछ समथिंग अराउंड लॉस था, ठीक है। तो मैं वो चीज़ को कवर करते करते मैंने और भी सा, काफ़ी सारे पैसे इसमें अपने अंदर डाल दिए और काफ़ी सारे मैंने चीज़ें यहाँ पे मतलब लॉसेस किए और वो देखा नहीं, लोगों को टेलीग्राम के ऊपर विश्वास किया, कोई भी चीज़ें सीखी नहीं और डायरेक्ट उतर गया मार्केट में।
तो मुझे काफ़ी सारी चीज़ें फेस करनी पड़ी, मैं वही चीज़ें आपको यहाँ पे कवर करके बताऊंगा, क्योंकि Beginners लोग यहाँ पे वो चीज़ें नहीं देखते, उनको प्रॉफिट दिखता है कि भाई मैं साइड से अर्निंग करूँगा और अच्छे खासा प्रॉफिट जनरेट करूँगा यहाँ से, और अपना एक साइड से बिजनेस है उसको मैं अपने करियर चूज़ कर लूँगा और यहीं से पैसे कमाऊँगा मैं यहाँ पे। तो मैं यही के सारे के सारे पॉइंट यहाँ पे कवर करने वाला हूँ। ऊपर से जो भी मैंने मार्केट में सीखा है तीन चार साल में, आपको मैंने यहाँ पे बताया भी होगा वीडियोस में कि मैंने अपना जुलाई का पीएनएल तक यहाँ पे अपलोड किया है, तो आप पीएनएल भी जाके देख सकते हो। मैंने काफ़ी सारे वीडियोस भी अपलोड किए यहाँ पे कि मैंने अच्छा खासा सेटअप बताया कि लोग सेटअप पे काम कीजिए, स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी भी बताई है मार्केट में कि अगर चार्ट कैसे रीड करते हैं, फ्री में pdf भी प्रोवाइड करता हूँ कि लोग यहाँ से सीखे। देखोगे पीएनएल भी अपलोड किया मैंने, तो आप भी जाके देख सकते हैं कि मैंने option trading में पीएनएल अपडेट किया है, तो वो पीएनएल प्रॉफिट बन रहा है, बट वो मैंने कितना मेहनत करके वहाँ पे कितने साल दिए वो भी आपको देखना है भाई। मैंने ट्वेंटी थाउजेंड से यहाँ पे मैंने कितने thirty three thirty three thousand, thirty four thousand बनाया, गेन किया है, वो भी कितने नाइनटीन डेज़ में, कुछ एटीन टू नाइनटीन डेज़ में मैंने यहाँ पे thirty three thousand rupees gain किए, ठीक है। एकदम प्रॉफिट मतलब ट्वेंटी थाउजेंड स्टार्ट किया था मैंने, प्रॉफिट पूरा मतलब यहाँ पे कैपिटल अपना पूरा डबल कर लिया, ठीक है। तो मैंने छोटे से स्टार्ट किया कि भाई लोगों के लिए मैं यहाँ पे वीडियोस बना सकूँ, इस हिसाब से मैंने स्टार्ट किया। मैंने यहाँ पे लोगों का अभी भी कोर्स अपने यहाँ पे फ्री में मतलब अभी फ्री में प्रोवाइड करा रहा हूँ, बट होगा आगे तो मैं यहाँ पे फ्री में प्रोवाइड नहीं कराऊंगा कोर्सेज अपने, ठीक है। तो आप ये वीडियो देखिए, आपको जितना समझ आता है आप समझने की कोशिश कीजिए, बाकी कोई भी डाउट होगा मैं आपको यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। बाकी ये समझने की कोशिश कीजिएगा कि मार्केट में आना है तो पहले लर्निंग से स्टार्ट करना है। क्या करना है, लर्निंग से स्टार्ट करना है। कोई भी चीज़ें होती है तो मार्केट में पहले लर्निंग की जाती है, उसके बाद ही स्टार्ट किया जाता है। तो हम लोग इसका पॉइंट वाइज पॉइंट समझेंगे पूरा का पूरा, ठीक है। और जो भी मैंने यहाँ पे अपनी लाइफ में तीन साल के करियर में जो भी अपना ऑब्जर्व किया है, कितने चार्ट पैटर्न्स को मतलब किस हिसाब से गलतियां भी की हैं, महीने का पूरा का पूरा प्रॉफिट मैंने एक दिन में भी ड्रॉप किया हुआ है। तो ये सारी की सारी चीज़ें मैं अपने आपको कवर करने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा जिससे आपको सब कुछ समझ आए। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल को सपोर्ट करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, जिससे आपको आगे भी ऐसी वीडियोस मिलती रहेंगी। और यहाँ पे मैं पूरा सपोर्ट करता हूँ लोगों को। यहाँ पे देखोगे मैंने काफ़ी सारे वीडियोस अपलोड किए हैं, पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ, तो काफ़ी सारे मैंने यहाँ पे सपोर्ट किया, लोगों के कमेंट्स का रिप्लाई देना, काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे, ठीक है। तो आप भी कमेंट करोगे, आपका भी कमेंट के रिप्लाई दिए जाएंगे यहाँ पे, और आपको जो भी क्वेश्चन होंगे सपोर्ट किया जाएगा आपको फुल, ठीक है। यहाँ पे तो चलो हम लोग यहाँ पे वीडियो देख लेंगे यहाँ पे कि Beginners लोग अगर जो मार्केट में आते हैं वो किस हिसाब से यहाँ पे ट्रेड करें, ठीक है। वो आपको नाइन्टी परसेंट से यहाँ पे देखोगे आपको वो नाइन्टी परसेंट की कैटेगरी से उठ करके आपको यहाँ पे टेन परसेंट की कैटेगरी पे आना है। कितना? टेन परसेंट की कैटेगरी पे। जब ये नाइन्टी परसेंट लोग पैसे खोएंगे तब आप जाके यहाँ पे अपने पैसे यहाँ पे गेन करोगे। तब ये कैसे गेन करोगे सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। एकदम सेटअप के साथ चलेंगे, किस हिसाब से आपको क्या क्या चीज़ें यहाँ पे मार्केट में ऑब्जर्व करनी है, लाइव मार्केट में कैसे देखना है आपको, सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे पॉइंट वाइज पॉइंट हम लोग समझ लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखोगे दोस्तों हमारा सबसे पहला पॉइंट होने वाला है यहाँ पे एक लर्निंग का। अब लर्निंग अपने को किस हिसाब से करनी कि मार्केट में आप किसी का भी कोर्स ले सकते हो, किसी का भी कोर्स लेके सीखना है तो आप वहाँ से सीख सकते हो। बाकी मैंने आपको एक टू एक पॉइंट यहाँ पे बताए हुए हैं, कैंडल स्टिक पैटर्न बताया हुआ है, चार्ट रीडिंग कैसे करना है उसका सेटअप बताया हुआ है, जिससे आप सेटअप से आप देखोगे चार्ट को, उससे आपको चार्ट ज़्यादा समझ में आएगा। तब वो चीज़ें आप नोटिस करिए। यहाँ पे मैंने ये मैं अच्छा खासा दिया, स्कैल्पिंग स्ट्रेटेजी का वीडियो भी दिया हुआ है, Beginners को लिए स्टार्ट कहाँ से करना है वो भी मैंने बताया हुआ है। तब वीडियो चेकआउट कीजिए यहाँ से और आपको पता चलेगा कि मार्केट में सीखना कैसे है, कोर्स लेके सीखना है, आप कुछ भी यहाँ पे देख करके सीख सकते हैं। बट आपको पहले आपकी जो इच्छा होनी चाहिए मार्केट को सीखने की होनी चाहिए, कमाने की नहीं, ठीक है। अगर आप सीख गए हो तो उसके बाद आपको कमाना ही हो तो कहीं नहीं जा रहा, क्योंकि मेहनत कभी फेल नहीं जाती, ठीक है। तो आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे सीखना है, लर्निंग पे ऊपर फोकस करना है। आप कोर्स लो या किसी की वीडियो देख करके सीखो, बट आपको क्या करना है, पहले यहाँ पे सीखना है। और सेकंड आपका पॉइंट यहाँ पे क्या होने वाला है, दूसरा आपका पॉइंट होने वाला है डेली चार्ट रीडिंग। तो डेली चार्ट रीडिंग में आपको कैसे करना है, अगर आपको यहाँ पे मार्केट बता दे कि भाई मार्केट में यहाँ से गिरने वाला हूँ, ठीक है, तो ऐसा होगा क्या कभी? ऐसा नहीं होगा। ये आपको चार्ट रीडिंग करके सीखना पड़ेगा मार्केट में। अगर ऐसा होता तो सभी लोग यहाँ पे अच्छे खासे पैसे कमा लेते, ठीक है, अगर कोई भी इंडिकेटर या कुछ भी होता यहाँ पे। बट आपको क्या करना है, पहले ये सीखना पड़ेगा भाई मार्केट यहाँ से ऊपर जा रहा है तो यहाँ से ऊपर क्यों जा रहा है। अगर मार्केट यहाँ से नीचे गिरा, सेलिंग आ रही है, तो मार्केट यहाँ से सेल क्यों कर रहा है, वापस मार्केट यहाँ से ऊपर गया, फिर वापस मार्केट यहाँ पे गिर गया। देखोगे तो यहाँ पे इस हिसाब से एक रेजिस्टेंस भी बन गया है मार्केट में। तो रेजिस्टेंस और सपोर्ट के पॉइंट भी मैंने अच्छे तरीके से समझाए समझाए हैं। तो आप Beginners के जो भी यहाँ पे मैंने प्लेलिस्ट रखी है, आप जाके वहाँ पे चेकआउट कीजिए। बाकी जो करना है आपको वो दूसरा पॉइंट हमारा क्या हो गया, यहाँ पे चार्ट रीडिंग का हो गया। आप चार्ट रीडिंग कैसे करोगे, मार्केट ऊपर जा रहा है, क्यों जा रहा है, किस हिसाब से चार्ट बोल रहा है, किस हिसाब से मार्केट का चार्ट बोल रहा है नीचे आ रहा है। तो चार्ट रीडिंग आपको इस हिसाब से करनी है। डेली आपको कम से कम 15 से 20 चार्ट आपको कोई भी शेयर के हो गए, nifty 50 हो गया, banknifty हो गया, इंडेक्स हो गया, कोई भी आपको देखना है यहाँ पे, आप यहाँ पे देखिए। बट आपको चार्ट रीडिंग करना है और लाइव मार्केट में आपको देखना है कि मार्केट ने ये पोजीशन क्यों बनाई, मार्केट ने यहाँ पे ट्रैप क्यों किया, किस हिसाब से मार्केट क्यों यहीं पे मार्केट रुका, क्यों मार्केट यहाँ तक आया और यहीं से मार्केट वापस फॉल दे दिया। और कंटिन्यू देखिए मार्केट यहाँ पे फॉल देखने को मिला, क्यों मार्केट ने कंटिन्यू फॉल दिया। तो आपको ये सब चीज़ें जब आप चार्ट रीडिंग करोगे, लाइव मार्केट में करोगे चार्ट रीडिंग, तब आपको आइडिया मिलेगा। उसके बाद का हमारा कौन सा पॉइंट है, डेटा डिकोड का पॉइंट अपना यहाँ पे। डेटा डिकोड का मतलब ये होता है कि भाई मार्केट में जैसे आप देखोगे कि एफआई वाले आते हैं मार्केट में, Beginners लोग को आइडिया नहीं होगा, एफआई वाले आते हैं, डीआई वाले आते हैं। एफआई बोले तो अपने बाहर के इंटरनेशनल जो भी हमारे यहाँ पे रहता है, तो वो क्या करते हैं, यहाँ पे एक बड़ी क्वांटिटी में बाइंग करते हैं यहाँ पे, जिससे मार्केट एक ऊपर की तरफ जाता है। और डीआई वाले भी जैसे हमारे डोमेस्टिक हो गए तो भी क्या करते हैं, यहाँ पे एक बाइंग करेंगे तो मार्केट यहाँ से ऊपर की तरफ जाता है। ये मतलब ये होता है कि एक बड़ी क्वांटिटी में बाई करते हैं। क्या करते हैं, एक बड़ी क्वांटिटी से बाई करते हैं जिससे मार्केट में मूवमेंट तेज आता है, और मतलब बड़ी क्वांटिटी से बाई करेंगे तो मूवमेंट तेज आएगा और वो उस दिशा में ज़्यादा भागने की कोशिश करेगा। सेम यहाँ पर अगर ये सेलिंग कर देते तो मार्केट में सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो ये मूवमेंट होता है कि मार्केट में एफआई वाले डीआई वाले किस हिसाब से काम कर रहे हैं, वो भी अपने को धीरे धीरे ऑब्जर्व करना रहता है कि मार्केट एंड होगा तो मार्केट में आपको न्यूज़ आपने देखी होगी कि भाई मार्केट में एफआई वाले ने चौदह सौ करोड़ रुपये यहाँ पे सेल किए हैं, मतलब आज बाई किया है, सेल किया है, डीआई वाले ने बाई किया है, डीआई वाले ने सेल किया है। तो ये सब सारी चीज़ें हैं ना, आप देखोगे तो यहाँ पे डेटा डिकोड करके आप वो पॉइंट भी आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा, ठीक है। और चौथा पॉइंट अपना आता है यहाँ पे एक पेपर Trading. अगर आप मार्केट में जैसे आप यहाँ पे काम कर रहे हो, ठीक है, अगर आपको मार्केट में पेपर Trading दिया गया है कि पेपर Trading आप रियल आप यहाँ पे मनी नहीं लगा रहे हो, ठीक है, रियल मनी नहीं लगा रहे हो, तो मार्केट में आपकी साइकोलॉजी थोड़ी सी अच्छी होगी कि मार्केट में सॉरी मार्केट में आपकी साइकोलॉजी अच्छी बैठेगी, तब आपको क्या करना है, मार्केट में एक पेपर Trading अपनी ऐप आती है, फ्रंट पेज आता है, न्यू आता है, गो चार्ट आता है करके, तब ये सब एप्लीकेशन में जाओगे तो पेपर Trading कर पाओगे। आपको रियल केस आपको यहाँ पे लगाने की जरूरत नहीं। पहले आप सीखो, पेपर Trading में सीखो कि भाई मैंने अपना एक सेटअप बनाया है, तो क्या वो सेटअप में मैं यहाँ पे बाई करूँगा और अपना एसएल इसके नीचे रहेगा और अपना टारगेट यहाँ तक का मैं ले लूँगा। तो ये टारगेट आपकी पोजीशन कितनी बार आपका टारगेट हिट होते हैं, आपकी एक्यूरेसी आपको पता चलेगी। जब आप पेपर Trading में करोगे तो आपके यहाँ पे एक्यूरेसी पता चलेगी कि आप मार्केट में आपकी एक्यूरेसी कितनी है, नाइन्टी परसेंट है, एटी परसेंट है। तो ये आपको पेपर Trading करोगे तो आपका यहाँ पे पैसा भी नहीं लगेगा और आपको सेटअप और सीखने को भी काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक है। बट आप अगर ये पेपर Trading आए बिना यहाँ पे सीखे बिना आप डायरेक्ट अपना रियल मनी से ट्रेड करोगे और आते ही आप यहाँ पे दस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये लॉस करना चालू कर तो फिर आपको दुख लगेगा, भाई मैंने पहले सीख लिया होता तो ठीक था, मैंने पेपर Trading में ट्राई कर लिया होता तो ठीक था। वहाँ पे सी कैसे लेते हैं, पी कैसे लेते हैं, किस हिसाब से स्ट्राइक प्राइस चूज़ करनी है, सारी की सारी चीज़ें आपको वहाँ पे पता चल जाएंगी। तो आपको वो चीज़ें आपको नोटिस करनी है। तो पेपर Trading से आप स्टार्ट कीजिए और आप देखोगे अगर आप वहाँ पे सिक्सटी परसेंट, एटी परसेंट पैसे गेन कर लेते हो, उसके बाद आप आइए मार्केट में यहाँ पे और टेन थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट कीजिए। और आपको स्टार्ट भी करना है तो आप टेन थाउजेंड रुपीज़ से स्टार्ट करोगे, वो भी किस में, ओनली फॉर nifty फिफ्टी में। किस में, nifty फिफ्टी में आप स्टार्ट करोगे यहाँ पे। तो वो भी आपको चीज़ें यहाँ पे देखनी है। उसके बाद देखना है कि आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ से आपने कितना गेन किया, ठीक है। तो पहले क्या करोगे आप यहाँ पे, पहले आप स्टार्ट करोगे पेपर Trading से, उसके बाद आप स्टार्ट करोगे रियल केस से, ठीक है। और उसके बाद एक टारगेट दिया जाता है कि भाई आपको डेली का टारगेट कितना लेके निकलना है। भाई कोई कोई आते है कि भाई मैंने यहाँ पे ट्रेड ले लिया, मुझे यहाँ पे टारगेट मिल गया, उसके बाद क्या करेंगे, एक और ट्रेड ले लेंगे यहाँ पे, उसके बाद एक और ट्रेड ले लेंगे यहाँ पे, उसके बाद देखोगे मार्केट में टारगेट तो आया नहीं, मार्केट में नीचे वापस उसका क्या हो गया, यहाँ पे एसएल लग करके नीचे आ गया। मतलब मार्केट में एग्जांपल दूंगा, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ले लेंगे, जैसे मार्केट ने उसने पहले बनाया तो यहाँ तक का पहली कैंडल आ गई तो उसने पैसे यहाँ पे निकाल लिए अपने, ठीक है, प्रॉफिट लेकर के। उसके बाद उसने वापस सोचा कि ये पॉइंट से वापस मार्केट ऊपर जाएगा, बट वो मार्केट यहाँ पे नहीं गया, मार्केट यहाँ से नीचे गिर गया। तो यहाँ पे तो उसका लॉस हो गया ना फिर बाद में भाई, यहाँ पे तो अपना लॉस हो गया फिर बाद में। तो आपको यहाँ पे एक टारगेट लेके चलना पड़ेगा कि दिन में मैं कितना ट्रेड लेता हूँ, मुझे दिन में एक ट्रेड लेना है, मैं दिन में एक ट्रेड लूँगा। उसके बाद क्या करूँगा, जैसे मैंने यहाँ पे एक कोई ट्रेड ले लिया, ठीक है, मैंने यहाँ पे एक ट्रेड ले लिया, मुझे यहाँ तक का टारगेट चाहिए क्योंकि पहले मार्केट यहाँ तक जा चुका था, तो मैंने यहाँ तक का टारगेट लगा लिया, मेरा टारगेट आ गया, मेरा पाँच सौ का प्रॉफिट बुक हो गया। मैं यहाँ से क्या करूँगा, एग्जिट ले लूँगा।
क्या करूँगा, यहाँ से मैं एग्जिट ले लूँगा। उसके बाद मुझे यहाँ से ऊपर जाने की जरूरत नहीं है, मार्केट कहीं भी चला जाए मुझे कुछ करने की जरूरत नहीं है। उसके बाद क्या होगा, एक सीनेरियो आपका ऐसा बनेगा। उसके बाद क्या होगा, मार्केट में एक आपने वापस यहाँ पे एक ट्रेड लिया, उसके बाद आपका एसएल इसके नीचे था, ठीक है। तो आप क्या करोगे, यहाँ से टारगेट तो आपका ऊपर की तरफ आया नहीं, तो आपका एसएल हिट हो गया, मतलब आपका यहाँ पे 500 से 450 जो भी 400 रुपये का आपका यहाँ पे लॉस हुआ, और आप क्या करोगे, यहाँ से एग्जिट हो जाओगे। आपको कोई यहाँ पे रिकवर करने जाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप कोई भी रिकवर करने जाने की आपकी जरूरत नहीं है। आपका जैसे फर्स्ट डे फर्स्ट डे का आपका एक ट्रेड बना, आपने एंट्री लिया, टारगेट आया तो ठीक है, स्टॉप लॉस हिट हुआ था, स्टॉप लॉस लेकर के हम लोग यहाँ से मार्केट से निकल जाएंगे। तो आपको ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखनी है। तो टारगेट आपको साथ में लेके चलना है, क्या लेके चलना है, टारगेट, ठीक है। उसके बाद अनबायस्ड नहीं होना मार्केट में। बायस मतलब ये चीज़ें होती है कि कोई न्यूज़ वगैरह आती है कि किसी न्यूज़ में आपको ये भी नोटिस करना है कि भाई आपको न्यूज़ क्या है, ये भाई आरबीआई की क्या न्यूज़ आई है किसी शेयर में, जैसे अदानी के शेयर में भी भाई ने यहाँ पे एक अलग से मतलब रिपोर्ट डाल दिया था, उसके बाद अदानी का शेयर इतना नीचे गिर गया था, आपने देखा होगा यहाँ पे। तो किसी शेयर की कभी न्यूज़ आती है तो आपको थोड़ा फोकस करना है कि भाई किसी शेयर की कोई न्यूज़ आई है या कोई अफवाह फैलाई है, तो उसमें भी रहता है कि भाई बड़े प्लेयर्स क्या करते हैं, यहाँ पे कोई न्यूज़ डालेंगे और यहाँ से मार्केट को, तो छोटे छोटे प्लेयर्स क्या होता है, यहाँ से मार्केट गिरने लगता है, वो सेल कर देते हैं तो मार्केट यहाँ से गिरने लगता है। और जो बड़े प्लेयर्स जो रहते हैं मार्केट में जो गिराने की कोशिश करते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पे एक पुट खरीद लेंगे यहाँ पे, और जितना शेयर नीचे गिरेगा उतना उनका प्रॉफिट हो जाएगा। बट यहाँ पे बड़े प्लेयर्स मतलब जो रिटेलर्स होते हैं हमारे जैसे जो रहते हैं यहाँ पे, वो फंस जाते हैं, वो अपना शेयर सेल कर देते हैं वो न्यूज़ की वजह से। कभी कभी ये न्यूज़ रहती है कि कोई फेक भी देंगे, कभी मतलब रियल भी रहती है, तो मार्केट में वो भी आपको फोकस करना है, न्यूज़ वगैरह फोकस करना है, क्या मतलब आरबीआई की न्यूज़ आ रही है वो भी फोकस करना है, भाई रेपो रेट बढ़ रही है कम हो रही है, यूएस का मार्केट कैसा है, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पे फोकस करनी है, तो आपको वो भी सारी चीज़ें समझ में आएगा। तो अपना ये सारे पॉइंट अपनों ने यहाँ पे क्लियर कर लिए कि भाई लर्निंग के ऊपर फोकस करना है, डेली चार्ट रीडिंग करने हैं, डेटा डिकोड करना है कि भाई एफ I D I का कितना भी मार्केट क्या उसने कैपिटलाइजेशन यूज़ किया है, कैसे मार्केट चल रहा है, और पेपर ट्रेडिंग करने है, रियल केस में पहले नहीं आना, पहले पेपर ट्रेडिंग में पूरा सीख लेना है, आपकी 80 टू 90% एक्यूरेसी हो जाती है, उसके बाद आप रियल केस में आइए, वहाँ से पैसा गेन कीजिए, ठीक है। और डेली के टारगेट हमारे जो फर्स्ट एक ट्रेड लेना है, लॉस हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है, कितना प्रॉफिट लेना है, कितना लॉस लेना है, वो आपके ऊपर डिपेंड है, तो उसके ऊपर चलना है। और एक अनबायस नहीं होना, मतलब मार्केट में अनबायस जैसी चीज़ें होती है कि भाई न्यूज़ वगैरह आती है, कभी-कभी हम लोग उसमें उस न्यूज़ के चक्कर में पड़ जाते हैं, कभी-कभी रहता है न्यूज़ देखा और उसको पता नहीं लगा कि भाई वो न्यूज़ सही है कि गलत है, तो उसके चक्कर में आप यहाँ पे लॉस कर बैठते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने, तो वो सारी की सारी चीज़ें आपको लाइव मार्केट में पता चलेंगी, आप चीज़ें सीखोगे तब पता चलेगा। लर्निंग के पहले अर्निंग का मत सोचिए प्लीज़, ठीक है, यहाँ पे पहले लर्निंग आती है उसके बाद ही अर्निंग आएगी। वो आपका कोई भी काम हो, आपका जॉब भी है तो वो भी आपने पहले सीखा होगा, उसके बाद ही आपको वो सेठ आपको यहाँ पे पैसे देता होगा, ठीक है, आपका मालिक वो आठ से दस घंटे काम करवाता तब जाकर वो दस पंद्रह बीस पच्चीस पचास जो भी सैलरी होगी आपकी उस हिसाब से आपको यहाँ पे प्रोवाइड करता है। तो वो सारी चीज़ें आप जब देखोगे तब आपको पता चलेगा। तो लर्निंग जो आपने की होगी तब आपको वहाँ पे पैसे वो मिल रहे हैं, बिना लर्निंग के वो पैसे आपको नहीं देगा ना यहाँ पे मार्केट देगा आपको पैसे, क्योंकि वो आपको नाइन्टी परसेंट से आपको यहाँ पे वो टेन परसेंट के लोगों में आना है बोले तो आपको नाइन्टी परसेंट मेहनत करनी पड़ेगी, तब आप जाके यहाँ पे आपको टेन परसेंट कंप्लीट होने की जरूरत नहीं, क्योंकि मार्केट में टेन परसेंट के हंड्रेड परसेंट कोई भी सही नहीं है, क्योंकि मार्केट कभी भी यहाँ पे ट्रैप करेगा ऊपर, कभी भी ट्रैप करेगा नीचे। तो ये पूरा रिस्क मैनेजमेंट का खेल है, वो भी आपको मैं आगे चीज़ें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग देख लेंगे। बाकी आपने ये सारी चीज़ें समझ ली यहाँ पे कि भाई लर्निंग, या daily chart trading, data decode, paper trading, daily target, unbiased, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम लोग के यहाँ पे हो गए। अब हम लोग के यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि जब आप trading स्टार्ट करोगे, ठीक है, जब आप trading स्टार्ट करोगे तब आपको कौन सी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अगर इसके बिना आपने trading से पैसे कमा भी लिए दो चार दिन या एक साल, अगर एक साल भी आपने पैसे यहाँ पे कमा लिए तो भी आप यहाँ पे दूसरे साल या तीसरे साल इतना लॉस कर बैठोगे, इतना लॉस कर बैठोगे कि आप बोलोगे कि सर मैंने जितना प्रॉफिट कमाया मेरा कुछ नहीं बचा और मैंने उससे ज़्यादा प्रॉफिट मतलब यहाँ पे लॉस करके बैठ गया हूँ, तो मुझे सर कोई टिप वगैरह दीजिए। और आप फिर वो टेलीग्राम के चैनल में फंसोगे। यहाँ पे मैंने लोगों को देखा है यहाँ पे लाख लाख रुपए तक भी लॉस किए हैं, करोड़ रुपए, छः छः करोड़ रुपए तक के भी वीडियो मैंने देखे यहाँ पे कि बंदे ने लॉस किया। और मेरे सामने, मैं खुद का भी एग्जांपल लूँगा तो मैंने लाखों रुपए यहाँ पे पहले लॉस किए थे, बट अभी मैं मार्केट में प्रॉफिट में हूँ, बट मैंने दो से ढाई लाख रुपए यहाँ पे लॉस किए हैं। ये किसी को पता नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे लोग बताते नहीं कि भाई मैंने कितने लाख रुपए लॉस किए थे, ठीक है। और कोई कोई बताता है तो आपने वीडियो देखे होंगे कि भाई बंदे ने स्टार्ट करता है वो लॉस से, उसके बाद ही उसका प्रॉफिट अभी एक करोड़ है, दस हज़ार है, दिन का दस हज़ार भी कमा रहा है, तो वो बंदे ने काफ़ी लॉसेस किए, उसके बाद वो बंदा सीखा है, ठीक है। तो उसने काफ़ी सारी चीज़ें देखी है, लाइव मार्केट को ऑब्जर्व किया, तब जाके उसने काफ़ी लॉस किए हैं। उसके बाद आज जाके देखोगे तो उसके प्रॉफिट आपको दिख रहे होंगे दस हज़ार रुपये, बीस हज़ार रुपये डेली, लाख रुपये डेली के, दस लाख रुपये डेली के, करोड़ रुपये भी डेली के होते हैं मार्केट में। आपने काफ़ी सारे लोगों का नाम सुना होगा। तो भाई सबने यहाँ पे लॉस किया, तो आपको भी यहाँ पे स्टार्ट करना है। तो मैं बोलता हूँ आप लॉसेस से नहीं, यहाँ पे आप सीख के स्टार्ट करो और हो सके तो हो कम से कम लॉसेस और आप सेटअप से काम करोगे तो अच्छा खासा चलेगा। आप वहाँ पे लॉसेस कम से कम करोगे और आपका एंडिंग मंथ ऑफ द एंड आपको मार्केट प्रॉफिट दे, आपको इतना कर लेना है। तो आपको यहाँ पे कैसे काम करना, एक trading सेटअप है जो आपको मैं यहाँ पे क्लियर करने की कोशिश करूँगा।
वो आपका मैं यहाँ पे बताने की कोशिश करूँगा। जो सबसे पहला होता है यहाँ पे ट्रेडिंग सेटअप। ये सेटअप के बिना आप मार्केट में ना एंट्री कर पाओगे ना एग्जिट कर पाओगे। अगर आप एंट्री एग्जिट आप बीच में कहीं पे लेते हो तो आपका टारगेट तो बड़ी दूर की बात है, हमेशा आप यहाँ पे लॉस करोगे। एक दो बार टारगेट आ भी गए बट दूसरी बार हमेशा आप लॉस करोगे यहाँ पे। तो एक आपका सेटअप रहता है, मैंने यहाँ पे सेटअप का वीडियो भी अपलोड किया हुआ है, स्कैल्पिंग स्ट्रेटजी पूरा सेटअप दिया है, Beginners कैसे ट्रेडिंग करें, यहाँ पे पूरा मैंने सेटअप बताया हुआ है। तो उस सेटअप के ऊपर आपको यहाँ पे फॉलो करना है। वो सेटअप भी अगर हो सके तो मैं आपको यहाँ पर चलिए यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ पे देखोगे कि मार्केट में मैंने एक दस का मूविंग एवरेज लगाया हुआ है, पंद्रह का मूविंग एवरेज यहाँ पे लगाया हुआ है, ठीक है। बाकी वो मेरा सेटअप मैं अलग से अपना रखता हूँ। बस आपको यहाँ पे क्या करना है मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। एक टन का ई एम ए लगा लेना है, एक पंद्रह का ई एम ए लगा लेना है। चलिए इसके ऊपर से मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ ये हमारा सेटअप कितना चलता है। आपका अलग अलग सेटअप है, मैं ये सेटअप यूज़ करता हूँ और मुझे इससे प्रॉफिट होता है तो मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ। तो सेटअप में क्या क्या चीज़ें आपकी आएंगी, एक ई एम ए लगा सकते हो आप यहाँ पे जो आपके मार्केट की डायरेक्शन बताएगा। ई एम ए को टच करता है मार्केट ऊपर जा रहा है इस हिसाब से, ठीक है। और एक सपोर्ट का पॉइंट आता है कि मार्केट यहाँ पे एक डिस्टेंस का पॉइंट बनाया है, मार्केट देखोगे यहाँ पे एक सपोर्ट का जोन बनाया हुआ है, तो मार्केट हो सकता है अगर यहाँ से मार्केट गिरेगा तो एक सपोर्ट यहाँ पे लेगा। तो ये भी आपको चीज़ें नोटिस करनी है। तो आपका सेटअप बोलेगा तब आपको यहाँ पे एक एंट्री लेनी है। जब आपका सेटअप बोलेगा तो आप यहाँ पे बोलेगा, आपका सेटअप बोल रहा है रिजेक्शन आ रहा है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे बना लूँगा मैं एंट्री ऊपर का, और टारगेट कहाँ पे लूँगा मैं, यहाँ पे मैंने एंट्री बनाई, इसके ऊपर का मेरा टारगेट रहेगा, तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, एग्जिट कर दूंगा। तो यहाँ से यहाँ तक के बीच का आपको यहाँ पे टारगेट मिल गया। कितना, यहाँ से यहाँ तक के बीच का आपको टारगेट मिल गया। तो ये आपका सेटअप बोला तब आपने एंट्री ली, ऐसे ही एंट्री नहीं ले ली। और दूसरा आपका सेटअप जैसे यहाँ पे देखोगे कि भाई मेरा एक सपोर्ट का पॉइंट है, अच्छा खासा सपोर्ट बन रहा है मेरा यहाँ पे, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे एक सपोर्ट के पॉइंट पे यहाँ पे मैं मतलब एक सपोर्ट लूँगा, मतलब जैसे मार्केट अगर यहाँ पे वापस आता है तो मैं यहाँ पे एक एंट्री लूँगा। बट यहाँ पे देखिए मार्केट आया क्या वापस, नहीं आया, तो आपने कहा यहाँ पे ट्रेंड नहीं बना, ठीक है। उसके बाद देखोगे यहाँ पे एक बार यहाँ पे मार्केट आया, उसके बाद देखिए ग्रीन कैंडल बना ली मार्केट ने, ऊपर की तरफ गया, तो अगर आपने इसके हाई का भी अपना टारगेट रखा होगा तो आपका यहाँ पे टारगेट ईजिली आ गया, यहाँ पे दिख रहा है आपको। तो सेम यहाँ पे एंट्री एग्जिट आपके ऊपर है कि आपको कहाँ लेना है, और डिपेंड किसके ऊपर है, आपके सेटअप के ऊपर। मेरा सेटअप अलग है, आपका सेटअप अलग है, मैंने कुछ अपना सेटअप भी यहाँ पे शेयर किया हुआ है, तो आप वो भी वीडियो जाके चेकआउट कर सकते हो, अपना सेटअप वैसा कर भी सकते हो। और डेली मार्केट को ऑब्जर्व करना है, ठीक है। अपना एक ये सेटअप हो गया। और दूसरी चीज़ होती है यहाँ पे रिस्क मैनेजमेंट, ठीक है। दूसरी चीज़ होगी यहाँ पे आपकी रिस्क मैनेजमेंट। आपकी रिस्क मैनेजमेंट ऐसा होता है कि भाई मेरे को यहाँ पे देखिए लॉन्ग पोजीशन बनानी, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे मेरा सेटअप बोल रहा है कि मैं अपना ईएमए के ऊपर, अपना रिजेक्शन के ऊपर लेता हूँ, क्या लेता हूँ मैं यहाँ पे एक अपना टारगेट लेता हूँ, नीचे का एसएल रखता हूँ। जो मेरे लास्ट कैंडल का एसएल है मैं यहाँ पे अपना एसएल रखता हूँ। और वन रेस्ट टू देखोगे यहाँ पे वन रेस टू वन का टारगेट रखना है या टू का टारगेट रखना हो, चलो वन रेस टू वन का टारगेट रखते हैं, ठीक है। यहाँ पे वन रेस टू वन का टारगेट। तो देखोगे यहाँ पे तो मैंने यहाँ पे क्या चीज़ें की हैं, मैंने यहाँ पे एक चीज़ अपना अपना एक क्या बोलते हैं सेटअप बनाया हुआ है और सेटअप मेरा क्या बोल रहा है कि ये रिजेक्शन के ऊपर मैं अपना एक सेटअप लूँगा। तो मैंने क्या किया, ये ग्रीन जैसे मतलब ब्लैक लाइन के ऊपर एक कैंडल निकली और मेरा एसएल यहाँ पे रहेगा नीचे, ये देखिए मेरा एसएल यहाँ पे रहेगा, लास्ट कैंडल का मेरा एसएल रहने वाला है जो मैंने यहाँ पे दिया गया, लास्ट कैंडल का एसएल और मेरा टारगेट वन रेस टू वन का है, ठीक है। तो मैंने अपना टारगेट यहाँ पे ऊपर की तरफ का बना लिया। अब ये देखिए यहाँ पे एसएल आपका हिट हुआ कि नहीं हुआ, आप देखिए यहाँ पे नोटिस कीजिए, आपका एसएल यहाँ पे नीचे मार्केट आया नहीं और मार्केट ने यहाँ पे अच्छा अपना रिस्क रिवॉर्ड दिया। देखा आपने, अच्छा मार्केट ने यहाँ पे रिस्क रिवॉर्ड दिया और ये रिस्क रिवॉर्ड आपका कितने तक भी गया हुआ है, अगर आपको ट्रेल स्टॉप लॉस लेके चलते हो तो आपको मार्केट ने यहाँ पे वन रेस टू फोर तक का भी टारगेट इजीली दे दिया। यहाँ पे देखोगे तो वन रेस टू फोर तक का टारगेट इजीली दे दिया है। तो वन रेस टू वन नहीं तो आप वन रेस टू टू का भी टारगेट अपना रिस्क रिवॉर्ड रखते हो तो मार्केट में एक बार लॉस होगा तो भी आपका यहाँ पे एक बार तो बना हुआ है भाई वन रेस टू टू का है। अगर आपने दस पॉइंट का एसएल रखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे, और आप बीस पॉइंट का टारगेट लेके चल रहे हो तो आपने ऐसे कितने दस ट्रेड लिए, कितने दस ट्रेड लिए और आपने यहाँ पे पाँच में प्रॉफिट बुक किया, पाँच में लॉस बुक किया, कितना पाँच में प्रॉफिट बुक किया, पाँच में लॉस बुक किया और दस ट्रेड लिए, दस में से बीस बीस पॉइंट दस ट्रेड में आए तो कितना हो गया अपने यहाँ पे टू हंड्रेड पॉइंट अपनों ने यहाँ पे अचीव किए, कितने दस ट्रेड में। अगर हमारे दस से दस ट्रेड अपने ईजिली यहाँ पे सक्सेस जाते हैं तो ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, हम लोग ने दस ट्रेड लिए बट दस में से यहाँ पे पाँच ट्रेड अपने ऐसे हो गए कि लॉस हो गए, तो पाँच ट्रेड मतलब ट्वेंटी इंटू फाइव मतलब अपना लॉस कितने पॉइंट का हुआ, सौ पॉइंट का हुआ लॉस। तो यहाँ पे देखोगे अगर आपके दस में से पाँच ट्रेड भी आपके लॉस में जाते हैं तो आपका लॉस कितना हुआ, हंड्रेड पॉइंट का लॉस हुआ। कितने पॉइंट का, हंड्रेड पॉइंट का लॉस हुआ। और आप यहाँ पे देखोगे आपका फिर भी यहाँ पे प्रॉफिट कितना चल रहा है, हंड्रेड पॉइंट का। आपके पास फिर भी कितने पॉइंट बचे, हंड्रेड पॉइंट के करीब आपको यहाँ पे लॉस आपका यहाँ पे मतलब जो भी पॉइंट बचा वो आपका यहाँ पे बच गया हंड्रेड पॉइंट के करीब। देखा आपने यहाँ पे, तो यहाँ पे देखा आपने कि मतलब अपना टारगेट यहाँ से ऊपर की तरफ का भी इजीली अपना टारगेट अचीव कर सकते हैं। वन रेस टू टू का रखेंगे हम लोग यहाँ पे तो इजीली हम लोग को वो भी अचीव हो चुका है यहाँ पे। तो अपने ने अगर यहाँ पे अगर यहाँ पे देखोगे कि अपने यहाँ पे रख लेते हैं, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, तो अगर यहाँ पे अपने दस ट्रेड लेते, ठीक है, दस ट्रेड में से अपने पाँच ट्रेड भी सही जाते, तो अपने दस में से अगर पाँच ट्रेड सही गए तो अपने यहाँ पे कितने पॉइंट गेन किए, सौ पॉइंट गेन किए। और दूसरे पाँच ट्रेड क्या चले गए यहाँ पे, लॉस में चले गए, स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो हमारा सौ पॉइंट जो हम लोग ने लॉस किया था, मतलब गेन किया था, वही पैसे हमारे यहाँ पे गए, मतलब हमारा पूरा का पूरा कैपिटल यहाँ पे बचा हुआ है। बट अगर यही एक्यूरेसी आपकी, अगर सिक्स टाइम आपकी एक्यूरेसी मतलब छः बार आपका प्रॉफिट हुआ, चार बार आपका लॉस हुआ, तो आप यहाँ पे कितना बीस पॉइंट प्रॉफिट में चलोगे, कितना बीस पॉइंट प्रॉफिट में। और धीरे धीरे आपका क्या होगा, ये सेटअप आपको रिस्क मैनेजमेंट आपको यही प्रॉफिट देके जाएगा कि आपने इस वन मंथ में आपने कितना प्रॉफिट किया, वन मंथ में समझ लो आपको मतलब एक दिन में आपको टू हंड्रेड का समझ लो प्रॉफिट हुआ, ठीक है, टू हंड्रेड का प्रॉफिट हुआ। जैसे आप मंथ के एंड में देखोगे तो डेली आपका मतलब पाँच स्टॉप लॉस हिट हुआ, पाँच टारगेट हिट हुए, उसके बाद धीरे धीरे एक्यूरेसी बढ़ी और आपके छः टारगेट हिट हुए, सात टारगेट हिट हुए। तो आप मंथ के एंड में देखो कि आपने टेन थाउजेंड रुपीज़ लगाए थे और आपके टेन थाउजेंड रुपीज़ से आपने कितने गेन कर लिए, टू थाउजेंड थ्री थाउजेंड के करीब आपने यहाँ पे ईजिली गेन कर लिया। तो आपको ये रिस्क मैनेजमेंट आपको प्रॉफिट दे के जाएगा। आप ऐसा नहीं कि कहीं भी आपने एसएल बना दिया कि भाई मैंने बीस पॉइंट का एसएल ले लिया, दस पॉइंट का टारगेट ले लिया, तो ऐसा नहीं चलेगा यहाँ पे। वो आपको रिस्क मैनेजमेंट आपको लेके चलना, वो भी मैंने यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड डाली हुई है, तो आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है तो सॉरी फॉर उसके लिए, बट यहाँ पे आपको सीखने के लिए कितना मिला आपको उसके ऊपर ध्यान देना है। तो Beginners लोग हैं, आप ये ध्यान दीजिए कि आपको क्या फॉलो करना है, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो हम लोग जल्दी से एंड करेंगे। आपको मैंने सारी की सारी चीज़ें आपको कवर कर दी। यहाँ पे learning, daily chart trading, data record करना, पेपर Trading है, डेली टारगेट है, अनबायस्ड चीज़ें हैं, क्या क्या न्यूज़ें हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको रहता है Trading स्टार्ट करने से पहले, मतलब जब आप Trading स्टार्ट करने जाओगे उस दिन जब आप कोई ट्रेड लोगे तो सेटअप के ऊपर और दूसरा रिस्क मैनेजमेंट है जो आपका पैसा मैनेज करेगा, ठीक है। तो आपको ये सारी चीज़ें भी फोकस करनी है। तो ये मैंने पूरी की पूरी आपको चीज़ें यहाँ पे कवर करके बता दी है। तो आप इस हिसाब से चलेगा मार्केट में, आपको अच्छा खासा प्रॉफिटेबल ट्रेडर बना देगा आपको, क्योंकि आप अगर ये सब चीज़ों को लेके चलोगे तो आप नाइन्टी परसेंट में से टेन परसेंट के लोगों में ईजिली थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, बट आप आ जाओगे, ठीक है। तो आप इस हिसाब से काम कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, और चैनल पे पहली बार आया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, और आगे भी मैं ऐसे वीडियो लेके आता रहूँगा जिससे आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आ जाए, ठीक है। और आपकी जी बाकी जिसको Beginners लोग हैं उसको चार्ट pdf चाहिए सीखने के लिए तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको वहाँ पे ईजिली प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप ऐसे ही सीखते रहिए और प्रॉफिटेबल ट्रेडर, ट्रेडर बन जाइए और अच्छा खासा गेन कीजिए और अपनी फैमिली को खुश रखिए, ठीक है, बी हैप्पी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।